मूवी की शुरुआत में हमें एक वेयर हाउस दिखाया जाता है, जहां से Colombian gang boss Romeo operate किया करता था। मगर आज वो अपने मेहमानों का बेसब्री से इंतजार कर रहा था, क्योंकि आज रोमियो बहुत बड़ा सौदा करने वाला है और जल्द ही यहाँ पर लुसेरो नाम का आदमी आ जाता है, जो कि रोमियो का दोस्त हुआ करता था और इसी के साथ रोमियो सौदा करना चाहता है तो लुसेरो उसे क्लियर कर देता है। जल्द ही माफिया फैमिलीज की मीटिंग बैठने वाली है, जहां पर माफिया फैमिलीज का न्यू प्रेसिडेंट चुना जाएगा। तो मैं चाहता हूँ तुम अपना वोट मेरे फादर को दो, जिनके प्रेसिडेंट बन जाने के बाद तुम्हें भी ट्रेजरर बना दिया जाएगा। जो बात सुनकर रोमियो काफी ज्यादा खुश था, मगर फिर भी वो इस डील के लिए पैसों की डिमांड करने लगता है, जिस बात का अंदाजा लुसेरो को भी हो चुका था। तो वो पैसों से भरा हुआ बैग रोमियो को दे देता है, मगर जब रोमियो पैसे चेक करना चाहता था तब लुसेरो उसे वार्न कर देता है कि मेरे फादर भी यहाँ आने वाले हैं, जिनके आने के बाद ही इस डील को फाइनलाइज किया जाएगा। जिसके बाद हमें लुसेरो का फादर रिचर्ड दिखाया जाता है, जो अपनी एडॉप्टेड बेटी मारिया के साथ रोमियो की अड्डे पर आ रहा था। तो लेडी उसे क्लियर कर देती है कि एक हफ्ते बाद माफिया मीटिंग बैठने वाली है, जिसमें ज्यादातर लोग आपको ही वोट करने वाले हैं। मगर न जाने क्यों रिचर्ड को बैड फीलिंग्स आने लगती हैं, जैसे आज कुछ बुरा होने वाला हो। और ऐसा होता भी है, क्योंकि रोमियो पर रिचर्ड के आने तक वेट नहीं हो पाता है, जो पैसों का बैग खोलकर चेक करने लगता है। एंड सरप्राइजिंगली बैग में पैसों के बजाय रोमियो के बेटे का कटा हुआ सर था, जो देखकर रोमियो पूरी तरह से पगला जाता है, क्योंकि अब उसे एहसास हो चुका था कि लुसेरो उसे धोखा देना चाहता है। मगर रोमियो कुछ कर पाता उससे पहले ही लुसेरो गन तान देता है, जिससे यहाँ पर टेंशन का माहौल बन जाता है। साथ ही ये लोग एक दूसरे को गालियां बकने लगते हैं, जो सब लुसेरो के पार्टनर्स मैक्स और राफा ने भी सुन लिया था, जो लुसेरो की जान बचाने के लिए ऊपर जाने लगते हैं, जिससे इन लोगों के बीच गन फाइट चालू हो जाती है। मगर मैक्स गजब का फाइटर था, जो एक एक करके बैड गाइस को ऊपर पहुंचाने लगता है। और मैक्स ही हमारी मूवी का मेन हीरो है, जो शुरुआत से ही एक गैंग के लिए काम करता आ रहा है। तो वह जल्दी से गैंग मेंबर्स को मारता हुआ लुसेरो तक पहुंच जाता है, जो मैक्स को इन्फॉर्म कर देता है कि रोमियो हमारे साथ सौदा नहीं करना चाहता था, बल्कि वो तो यहाँ बुलाकर मुझे मारना चाहता है। जो बात सुनकर मैक्स भी सीरियस हो जाता है, क्योंकि उसे अब तक एहसास हो चुका था कि लुसेरो प्रोबेबली झूठ बोल रहा है। मगर अब तक तो लड़ाई चालू हो चुकी थी, जिसे बंद कराना लगभग नामुमकिन था। तो वो लुसेरो के साथ मिलकर सभी ठग्स को मारना चालू कर देता है, जिससे यहाँ पर भयंकर वाली गन फाइट चालू हो जाती है। साथ ही लुसेरो ने मौका पाकर रोमियो को भी ऊपर पहुंचा दिया था और फिर जल्द ही ये लोग रोमियो के गैंग को खत्म कर देते हैं। मगर अब मैक्स काफी ज्यादा अपसेट था, जो अब कैसे भी करके ये गैंग छोड़ना चाहता है, जिसके लिए लुसेरो भी उसे बेस्ट विशेस देने लगता है, मगर उसे जरा भी अंदाजा नहीं हुआ था कि लुसेरो असलियत में उसे मारना चाहता है, क्योंकि लुसेरो उससे काफी ज्यादा नफरत किया करता था। जिसके बाद मैक्स अपने घर लौट आता है, जहां पर उसके बेटे एंडर्स ने सभी तैयारियां कर रखी थी, जो ऑब्वियसली अब इस देश को छोड़कर जाना चाहते हैं, मगर उनकी केयर टेकर करप्ट हो चुकी थी, जो मैक्स और एंडर्स की इंफॉर्मेशन लुसेरो के आदमियों को दे देती है। वहीं अब तक रोमियो के बेस पर रिचर्ड आ चुका था, जो इतनी मारकाट देखकर काफी ज्यादा अपसेट है, क्योंकि उसे एहसास हो चुका था कि रोमियो ने उसे बिट्रे नहीं किया था, बल्कि उसका बेटा ही पागल हो चुका है, जिसने अपनी भड़ास निकालने के लिए इतना सारा खून खराबा करवा दिया था। जिस बात का एहसास होते ही वो अपने बेटे को अच्छे से सुनाने लगता है, तुम्हें तो अपने भाई बहनों से सीख लेनी चाहिए। जो बात सुनकर लुसेरो पूरी तरह से भड़क जाता है, क्योंकि वो अपने एडॉप्टेड भाई बहनों से काफी ज्यादा नफरत किया करता था। तो वो अपने फादर रिचर्ड को वार्न कर देता है कि मैं ही तुम्हारा अकेला बेटा हूँ जिसे तुम्हारा सब कुछ मिलना चाहिए, मगर तुम सारी वसीयत मैक्स के हवाले करना चाहते हो, जैसा मैं कभी भी होने नहीं दूंगा। और ऐसा कहते ही वो रिचर्ड के एक बॉडीगार्ड को इशारा कर देता है, जो रिचर्ड के बाकी गार्ड्स को ब्रूटली मारने लगता है। तो ये सब देखकर रिचर्ड को एहसास हो जाता है कि उसके बेटे लुसेरो ने उसके खिलाफ बगावत कर डाली है, मगर वो कुछ कर पाता उससे पहले ही लुसेरो ने रिचर्ड को गन पॉइंट पर ले लिया था, जो अपने फादर को टॉन्ट करने लगता है कि अगर आपने अपने सगे बेटे को भी प्यार किया होता तो आज ये नौबत नहीं आती। मगर रिचर्ड उसे समझाने की कोशिश करने लगता है कि तुम्हारा दिल नफरत से भर चुका है, जिस तरीके से तुम गैंग को रन नहीं कर पाओगे, साथ ही माफिया फैमिलीज तुम्हें कभी भी माफ नहीं करेंगी। जिस बात पर लुसेरो जरा भी ध्यान नहीं देता है, जो फिर बेरहमी से अपने फादर को जान से मार देता है। मगर ये सारा सीन रिचर्ड की एडॉप्टेड बेटी मारिया ने देख लिया था, जो खतरे का अंदाजा होते ही यहाँ से भाग जाती है। वहीं दूसरी तरफ मैक्स के घर पर उसका बेटा गिटार बजा रहा था, मगर तभी उन्हें डोर ओपन करने की आवाज सुनाई देती है, जो सुनकर मैक्स की बैड फीलिंग्स और भी ज्यादा बढ़ जाती हैं। एंड सरप्राइजिंगली लुसेरो ने उसे मारने के लिए गुंडे भिजवा दिए थे, जिससे इन लोगों के बीच तगड़ी वाली फाइट चालू हो जाती है। मगर मैक्स गजब का फाइटर था, जो इन बैड गाइस को बुरी तरह से कूट देता है। मगर मैक्स के ध्यान भटकते ही फिनीतो नाम का आदमी उसे गोली मार देता है, जिससे मैक्स बैडली इंजर्ड हो जाता है। साथ ही फिनीतो उसे टॉन्ट करने लगता है कि मैं शुरुआत से ही तुमसे नफरत किया करता था, क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरा भाई मारा गया था और आज मैं तुमसे सब कुछ छीन लूंगा।
और ऐसा कहते हुए वो मैक्स के सामने ही उसके बेटे को गोलियों से भून देता है, जो देखकर मैक्स ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है, मगर इस सब का फिनीतो पर जरा भी असर नहीं होता है, जो अपना काम पूरा करने के बाद मैक्स की गाड़ी और घर को उड़ा देता है, जिसके बाद हमें दो साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर लियो नाम का कॉलेज स्टूडेंट ड्रग सप्लाई किया करता था। वह लियो चारों नाम के ड्रग डीलर के लिए काम करता आ रहा है, मगर उसकी ये हरकतें गर्लफ्रेंड को जरा भी पसंद नहीं आती है तो वो अपने बॉयफ्रेंड को समझाने की कोशिश करने लगती है, मगर लियो इन बातों पर ध्यान नहीं देता है, जो फिर दिन भर की सप्लाई पूरी करने के बाद घर लौट आता है, जहाँ पर लियो के साथ साथ उसकी मॉम, उसका भाई और उसके दादू रहा करते थे, मगर लियो का कोई भी पिता नहीं था, जिस वजह से घर की ज़िम्मेदारी लियो पर आ चुकी थी और सिर्फ़ इसी वजह से वो ट्रक सप्लाई किया करता था। मगर वो आराम कर पाता उससे पहले ही उसे चारों का कॉल आ जाता है, जो लियो को इन्फॉर्म कर देता है कि तुम्हें आज रात को चाम्स बार के बाहर ड्रग्स बेचने होंगे। जो बात सुनकर लियो काम पर चला जाता है, मगर उसे देखते ही बार बाउंसर्स की पूरी तरह से सनक जाती है तो वो लोग लियो को पकड़कर अच्छे से कूटने लगते हैं, मगर वो लोग लियो का और कुछ कर पाते उससे पहले ही यहाँ पर मैक्स आ जाता है। एंड सरप्राइजिंगली मैक्स अभी भी ज़िंदा था, जो लियो की जान बचाते हुए इन रशियंस को बुरी तरह से कूट देता है। तो उसका फाइटिंग स्टाइल देखकर लियो इम्प्रेस हो जाता है, जो अब मैक्स को थैंक्स बोलने के साथ साथ उससे प्रैक्टिस करना चाहता था, जिसके लिए वो मैक्स का पीछा करते हुए उसके गराज पहुँच जाता है। मगर मैक्स उसे देखकर जरा भी खुश नहीं होता है। फिर भी वो लियो से पूछताछ करने लगता है कि तुम्हें तो कॉलेज में पढ़ाई करनी चाहिए, मगर तुम पढ़ाई छोड़ छाड़ कर ड्रग्स क्यों बेच रहे हो? जिस पर लियो उसे क्लियर कर देता है कि मेरी घर की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब है, जिस वजह से घर का खर्चा चलाने के लिए मुझे पैसे कमाने पड़ते हैं। यकीन मानो मेरी जॉब लग जाएगी तब मैं इन धंधों को छोड़ दूँगा। जो बात सुनकर मैक्स का दिल पूरी तरह से पिघल जाता है, जो उस बच्चे के घाव को ट्रीट करने लगता है, जिसके बाद हमें एक चाइनीज़ कसीनो दिखाया जाता है, जहाँ पर सभी चाइनीज़ गेस्ट मज़े कर रहे थे, मगर तभी यहाँ पर लुसेरो के गुंडे आ जाते हैं, जो जरा सी देर में कसीनो के सिक्योरिटी गार्ड्स को ऊपर पहुँचा देते हैं, जो सब देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे, मगर फिनीतो उन्हें वार्न कर देता है कि हम लोग बस पापा सैन को ढूंढना चाहते हैं, अगर तुम ज़िंदा रहना चाहते हो तो हमें पापा सैन के बारे में बता दो। मगर उसकी ये हरकत एक लेडी को पसंद नहीं आती है, जो उसे रोकते हुए वार्न कर देती है कि मैं ही असल में पापा सैन हूँ, जो सुनकर फिनीतो दंग रह जाता है, क्योंकि उसे अभी तक अंदाज़ा नहीं हुआ था कि इस कसीनो की ओनर एक लेडी थी, जो कि असल में एक माफिया फैमिली को रन करती आ रही है, जिसके बाद वो पापा सैन की बात लुसेरो से करवाने लगता है, जो कि दो साल पहले अपने फादर को मारकर जापान भाग गया था, जिसके बाद लुसेरो लेडी को वार्न करने लगता है कि एक हफ़्ते बाद माफियास मीटिंग होने वाली है, जहाँ पर तुम मेरा सपोर्ट करने वाली हो, वरना तुम्हें तुम्हारी फैमिलीज़ के साथ ऊपर पहुँचा दिया जाएगा। जो बात पापा सैन को जरा भी पसंद नहीं आती है तो वह लुसेरो को टॉन्ट करने लगती है कि तुम्हारे फादर बहुत ही अच्छे इंसान थे, मगर तुम घटिया आदमी हो, जिस वजह से मैं तुम्हें कभी भी सपोर्ट नहीं करूँगी। जो बात सुनकर लुसेरो की पूरी तरह से सनक जाती है, जो लेडी को मारने के ऑर्डर्स दे देता है तो फिनी तो लेडी को बुरी तरह से टॉर्चर करने लगता है, जिसके बाद लेडी को बहुत बुरी मौत मारा जाता है। और फिर ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते जहाँ अब मैक्स और लियो के बीच अच्छी दोस्ती हो चुकी थी तो वो कुछ सोचकर ड्रग सप्लाई करना बंद कर देता है, क्योंकि वो दोबारा से पिटना नहीं चाहता था। मगर उसकी ये हरकत जारो को जरा भी पसंद नहीं आती है, जो लियो को पकड़कर अच्छे से कूट देता है। साथ ही उसने लियो का हाथ तोड़ दिया था। तो वो इस बारे में मैक्स को सब कुछ क्लियर कर देता है, जो ये सब जानकर काफ़ी ज़्यादा अपसेट था, जो जारो को फॉलो करते हुए उसके बेस पहुँच जाता है, जहाँ पर वो जारो और उसके गैंग को बुरी तरह से कूटने लगता है। एंड सरप्राइजिंगली जारो लुसेरो के लिए काम किया करता था और सिर्फ़ लुसेरो के ऑर्डर्स पर ही लियो को चाम्स पार भेजा जा रहा था, जो वह जानकर मैक्स काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है, मगर फिर भी वो इन बंदों को कूट काट कर यहाँ से चला जाता है। साथ ही उसने कुछ दिन लियो को छुपाने का डिसाइड कर लिया था, जिसके लिए वो अपनी बहन मारिया को कांटेक्ट करने लगता है, जो दो साल पहले रिचर्ड के मरने के बाद वहाँ से भाग गई थी। ऑब्वियसली लेडी मैक्स के साथ मिलकर लुसेरो से बदला लेना चाहती है, मगर मैक्स का डिस्ट्रैक्शन देखकर लेडी काफ़ी ज़्यादा अपसेट थी, जो मैक्स को वार्न करने लगती है कि तुम्हें लियो के बारे में भूल जाना चाहिए, वो तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता है। मगर मैक्स उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता है, क्योंकि वो तो मन ही मन में लियो को अपना बेटा मान चुका था। वहीं दूसरी तरफ़ फिनीतो को जारो से पता चल जाता है कि उसका दुश्मन मैक्स अभी भी ज़िंदा है। जो बात सुनकर फिनीतो पूरी तरह से सीरियस हो जाता है, क्योंकि वो मैक्स को अपने हाथों से खत्म करना चाहता था। मगर इस काम को करने से पहले वो जारो को ऊपर पहुँचा देता है, क्योंकि वो मैक्स के ज़िंदा होने की खबर लुसेरो तक पहुँचने देना नहीं चाहता है। जिसके बाद हमें लियो दिखाया जाता है, जो अब तक पूरी तरह से सही हो चुका था। मगर वो ये देखकर पूरी तरह से दंग रह जाता है कि किसी ने उसकी फैमिली को ब्रूटली मर्डर कर दिया था। वेल, ये काम फिनीतो और उसके गैंग का था, जो लियो के थ्रू मैक्स का पता लगाना चाहते हैं। मगर अब तक मैक्स भी यहाँ आ चुका था, जो फिनीतो के गुंडों को मारते हुए फिनीतो की तरफ़ जाने लगता है, जिससे इन दोनों के बीच तगड़ी फाइट चालू हो जाती है। मगर अब तक लियो पूरी तरह से पागल हो चुका था, जो एक गुंडे की गन उठाकर फिनीतो पर गोलियाँ चलाने लगता है। मगर उसका निशाना कुछ ज़्यादा ही खराब था, जिसका फ़ायदा उठाकर फिनीतो यहाँ से भाग जाता है। मगर इस फाइट के दौरान मैक्स इंजर्ड हो चुका था, जो सब जानकर मारिया काफ़ी ज़्यादा अपसेट थी, क्योंकि अब उनका मिशन और भी ज़्यादा डेंजरस हो चुका था, जो फिर फिनीतो को मारने के प्लान्स बनाने लगती है। साथ ही हमें पता चल जाता है कि जिस रात मैक्स पर हमला हुआ था, उस रात मारिया भी मैक्स के घर गई थी और उसी ने मैक्स की जान बचाई थी। तो लेडी उसे समझाने की कोशिश करने लगती है कि हमें कैसे भी करके बदला लेना होगा, मगर ये लोग कुछ कर पाते उससे पहले ही फिनीतो के गुंडे यहाँ आ जाते हैं, जिन्हें देखकर मैक्स को एहसास हो जाता है कि फिनीतो लुसेरो के पता चलने से पहले ही उसे मारना चाहता है, जो खबर उसके लिए काफ़ी अच्छी थी। जिसके बाद वो एक एक करके बैड गाइस को मारने लगता है, जिससे यहाँ पर तगड़ी वाली फाइट चालू हो जाती है। साथ ही मारिया ने अब तक लुसेरो की बार के बारे में पता लगा लिया था, जहाँ से लुसेरो का गैंग ऑपरेट किया करता था। तो वो इस बारे में मैक्स को अलर्ट कर देती है, जो सभी गुंडों को कूट काट कर लुसेरो के पार चला जाता है, जहाँ पर काफ़ी सारी सिक्योरिटी मौजूद थी, मगर वो सभी बैड गाइस को मारते हुए ऊपर जाने लगता है, जो सब देखकर बार मैनेजर उर्केजा यहाँ से भागने लगता है, मगर उसके भाग पाने से पहले ही मैक्स यहाँ आ जाता है, जो उस बंदे को कूट काट कर जानकारी निकालने लगता है, जिससे उसे पता चल जाता है कि लुसेरो अपना सारा मनी इसी बार के थ्रू लॉन्डर किया करता है, जिसने अब तक माफिया फैमिलीज को घूस देने के लिए 98 मिलियन डॉलर्स का इंतजाम कर लिया था। ऑब्वियसली वो आने वाले कॉन्क्लेव में सभी माफिया फैमिलीज को खरीदना चाहता है, ताकि वो माफिया फैमिलीज का न्यू सरदार बन जाए। जो बात सुनकर मैक्स अलर्ट हो जाता है, क्योंकि वो किसी भी हालत में लुसेरो को सरदार बनने देना नहीं चाहता है। तो वो उर्केजा को पीट पाट कर पैसों की लोकेशन पूछने लगता है, जहां पर उर्केजा उसे इन्फॉर्म कर देता है कि बार के बैक साइड में एक वैन मौजूद है, जिसमें सभी पैसों को लोड करके यहाँ से ले जाया जाएगा। तो मैक्स उस बंदे को छोड़कर बाहर चला जाता है, जहां पर एक वैन में पैसों को लोड किया जा रहा था। तो वो बाहर जाकर सभी बैड गाइस को ऊपर पहुंचा देता है। साथ ही उसने लुसेरो को सारा पैसा चुरा लिया था, जिस वजह से अब लुसेरो माफिया फैमिलीज को घूस नहीं दे पाएगा, यानी अब उसका माफिया बॉस बनना लगभग नामुमकिन था। मगर इस समय मैक्स इंजर्ड हो चुका था, जो टूटी फूटी हालत में मारिया के घर चला जाता है, जिसकी हालत देखकर मारिया काफी ज्यादा अपसेट थी, क्योंकि वो अपने भाई को मरते हुए देखना नहीं चाहती है। तो वो मैक्स की इंजरीज को ट्रीट करने लगती है, जिसके बाद हमें लुसेरो दिखाया जाता है, जो कि दो साल बाद शहर में लौट आया था। तो यहाँ आते ही उसे बैड न्यूज़ मिल जाती है कि किसी ने उसके बार पर रेड मारकर सारा पैसा लूट लिया था। जो बात सुनकर लुसेरो की पूरी तरह से सनक जाती है, जो बाहर जाकर उर्केजा को इंटेरोगेट करने लगता है कि आखिर मेरा पैसा किसने चुराया है। तो उर्केजा उसे मैक्स के बारे में इन्फॉर्म कर देता है, जिसका डिस्क्रिप्शन सुनकर लुसेरो को अंदाजा हो जाता है कि उसका जानी दुश्मन मैक्स अभी भी जिंदा है, जो अब उससे बदला लेना चाहता है। तो ये सब जानकर लुसेरो काफी ज्यादा अपसेट है, जो फिनीतो को बुलाकर उसे अच्छे से सुनाने लगता है, जो लुसेरो से एक और मौका मांगने लगता है, मगर न जाने क्यों लुसेरो को बैड फीलिंग्स आने लगती हैं, जो फिर रशियन माफिया के बॉस डिमिट्री को कॉल कर कर हेल्प मांगने लगता है। वेल ऑब्वियसली वो जल्द से जल्द मीटिंग रखवाना चाहता है ताकि अगली मीटिंग में उसे सरदार चुना जा सके। वहीं दूसरी तरफ मारिया काम करते करते अपनी डेस्क पर ही सो जाती है, मगर उसे जरा भी अंदाजा नहीं हुआ था कि उसके सिस्टम से लियो ने फिनीतो के बारे में पता लगा लिया था, जो अपना बदला लेने के लिए फिनीतो के पास चला जाता है। मगर फिनीतो काफी ज्यादा चालू था, जो बड़ी आसानी से बच्चे को डिसार्म करके उसे कूटने लगता है। साथ ही उन्होंने लियो से मारपीट कर मैक्स की लोकेशन का पता लगा लिया था, मगर वो लियो को मार पाते उससे पहले ही मारिया यहाँ आ जाती है, जो फुल रेस में अपनी गाड़ी से फिनीतो को उड़ा देती है, जो इतनी आसानी से मरने वाला नहीं था। मगर मारिया फिर भी उस पर ध्यान दिए बगैर लियो को बचाने लगती है, जिसकी अब हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। तो मारिया लियो को लेकर हॉस्पिटल चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ लुसेरो का सेकंड इन कमांड मारिया के घर पहुंच जाता है, जो ऑब्वियसली मैक्स को खत्म करना चाहता है, मगर अब तक मैक्स को होश आ चुका था, जो इस बंदे से सवाल करने लगता है कि तुम तो रिचर्ड के लॉयल सपोर्टर हुआ करते थे, तो तुमने आखिर लुसेरो को साथ क्यों दिया था। जो बात सुनकर वो बंदा मैक्स पर पूरी तरह से भड़क जाता है कि तुम ही हमारे अगले सरदार बनने वाले थे, मगर तुम तो गैंग छोड़कर भागना चाहते थे, जिससे सारी कमान लुसेरो के हाथ में जाने वाली थी, जिस वजह से मुझे उसका साथ देना पड़ा था। और फिर इन दोनों के बीच तगड़ी वाली फाइट चालू हो जाती है, मगर मैक्स अभी भी काफी इंजर्ड था, जो उस बंदे से बुरी तरह से पिट जाता है। मगर जो भी हो, मैक्स इस मूवी का हीरो है, जो जैसे तैसे करके इस बंदे को हराने में कामयाब हो जाता है। तो वो बंदा मरने से पहले मैक्स को इन्फॉर्म कर देता है कि लुसेरो अब काफी डरा हुआ है, जिसने तुमसे बचने के लिए मीटिंग को आज ही सेट करवा रखा है, यानी अगर वो माफिया फैमिलीज का प्रेसिडेंट बन जाता है तो उसे मारना लगभग नामुमकिन हो जाएगा। मगर मैक्स उसकी बातों पर जरा भी ध्यान नहीं देता है। जिसके बाद हमें एक बिल्डिंग दिखाई जाती है जहां पर लुसेरो का पूरा गैंग मौजूद था। ऑब्वियसली लुसेरो आज माफिया कॉन्क्लेव में पार्ट लेना चाहता है, मगर अभी तक कोई भी माफिया फैमिली यहां पर नहीं आई थी। जो बात जानकर लुसेरो को बैड फीलिंग्स आने लगती है, मगर फिर भी वो बिल्डिंग में ही इंतजार करने लगता है। और फिर जल्द ही यहाँ पर मैक्स आ जाता है, जो एक एक करके बैड गाइस को मारने लगता है, जिससे यहाँ पर भयंकर वाली फाइट चालू हो जाती है। मगर मैक्स का दिल गुस्से से भर चुका था, जो बेरहमी से इन लोगों को ऊपर पहुंचाने लगता है। साथ ही इस मारकाट की न्यूज लुसेरो तक पहुंच चुकी थी, जो अगली बैटल के लिए रेडी होने लगता है। वहीं मैक्स ने अब तक सभी गुंडों को ऊपर पहुंचा दिया था, जिन्हें खत्म करने के बाद वो मीटिंग प्लेस पर चला जाता है, जहाँ पर ये लोग फाइट करने के लिए अपनी तलवार निकाल कर रेडी हो जाते हैं, जिसके बाद इन लोगों के बीच तगड़ी वाली फाइट चालू हो जाती है। मगर मैक्स की पूरी तरह से सनक चुकी थी, जो अपनी इंजरीज को नजरअंदाज करके लुशेरो पर हमला करने लगता है, जैसा करते हुए वो लुशेरो को हराने में कामयाब हो जाता है। मगर जब वो लुशेरो को मारने वाला था, तब लुशेरो उसे वार्न कर देता है कि मेरे आदमी फिनीतो ने तुम्हारी बहन को किडनैप कर लिया था, तो अगर अपनी बहन की सलामती चाहते हो तो अपने हथियार डाल दो। जो सुनकर मैक्स अपनी तलवार फेंक देता है, क्योंकि वो अपने बदले के लिए मारिया की जान खतरे में डालना नहीं चाहता था। जिसके बाद लुशारो मैक्स को बुरी तरह से कूटने लगता है, जो सब मारिया से देखा नहीं चाहता है, तो वो फिनीतो को लेकर ऊपर से कूद जाती है। मगर फिनीतो अभी भी पूरी तरह से ठीक ठाक था, जो लेडी को अलग फेंक कर लुशारो के पास चला जाता है। ऑब्वियसली वो अपने हाथों से मैक्स का खून करना चाहता है, जिसके बाद फिनीतो मैक्स को ब्रूटली टॉर्चर करने लगता है। मगर इस मार पिटाई में मैक्स को अपने बेटे की यादें आने लगती हैं, जिन्हें देखकर उसका दिल नफरत से भर जाता है। तो वो फुल गुस्से में फिनीतो पर हमला कर देता है, जहां मैक्स ने दो चार घूसों में ही फिनीतो को ऊपर पहुंचा दिया था। साथ ही मारिया लुशेरो पर हमला कर देती है, जहां पर ये दोनों मिलकर लुशेरो को कूटने लगते हैं। ऑब्वियसली वो लोग रिचर्ड और एंड्रस का बदला लेना चाहते हैं, जिसके बाद लुशेरो को बहुत बुरी मौत मारा जाता है, जिसे मारकर मैक्स और मारिया राहत की सांस लेने लगते हैं, क्योंकि अब उन लोगों ने अपना रिवेंज पूरा कर लिया था। जिसके बाद हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां पर अब लियो पूरी तरह से सही हो चुका था। तो मारिया और मैक्स उसे अडॉप्ट करने का डिसाइड कर लेते हैं, जिसके बाद ये लोग सिटी छोड़ने का डिसाइड कर लेते हैं। मगर अभी भी मैक्स काफी ज्यादा कंफ्यूज था कि माफिया मीटिंग में बाकी माफिया फैमिलीज क्यों नहीं आई थी, जिस पर लेडी उसे क्लियर कर देती है कि रशियन गैंग बॉस डिमिट्री हमारे फादर का सपोर्टर था, जिसने लुशेरो को बेवकूफ बनाकर मीटिंग प्लेस बुला लिया था, मगर असली मीटिंग तो कुछ दिनों बाद होने वाली है। जो बात सुनकर मैक्स को भी सारा माजरा समझ आ जाता है कि झूठी तारीख देकर लुशेरो को वहां बुलाना मारिया का प्लान था। जो बात सुनकर वो भी जोर जोर से हंसने लगता है और इसी तरह से ये मूवी एंड हो जाती है। सो गाइस, मूवी के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमें आपका सपोर्ट मिलता रहे।